नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। अभी तक अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें। आपको वीडियो कैसा लगा ये भी ज़रूर कमेंट में बताएँ। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो रहने वाला है मोट। और मोट की अगर मैं बात करूँ तो परीक्षा की दृष्टि से जैसे अपने agriculture supervisor है, जेट है, icar है, बीएचयू है, इन सभी एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट फसल है। आपको पता है मोट की अगर मैं बात करूं तो आपको पता है ये क्या है, Pulses क्रॉप है, यानी कि दलहनी फसल है। तो आज इसके बारे में अपने चर्चा करते हैं, इनसे आने वाले जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी पर चर्चा करते हैं और पीछे जो भी इससे क्वेश्चन पूछे गए उन सभी की बात करते हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने बात करते हैं इसका यानी कि बॉटनिकल क्लासिफिकेशन की वानस्पतिक। अगर सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहाँ पर इसके वानस्पतिक नाम की, तो इसका वानस्पतिक नाम है विग्ना एक्नोंटिफोलिया होता है, यानी कि इसका वानस्पतिक नाम है वो क्या होता है, विग्ना एक्नोंटिफोलिया होता है। फैमिली की बात करूं तो फैमिली इसकी कौन सी है, फेवेसी, यानी कि फेवेसी या फिर इसका अन्य नाम होता है लेग्यूमिनेसी या फेवेसी कुल से ये बिलोंग करता है। अब यहाँ पर आपको दोस्तों इसका बॉटनिकल नेम है, कई बार पूछा गया है एग्जाम में, यानी कि विग्ना एक्नोंटिफोलिया होता है। ठीक है, इसको आपको बॉटनिकल नेम को काफ़ी इंपॉर्टेंट देना है, याद करना है अच्छे तरीके से। उसके अलावा बात करें इसके ओरिजिन प्लेस की या उत्पत्ति स्थान, तो उत्पत्ति स्थान इसका भी क्या है, भारत है, यानी कि भारत या इंडिया से इसका यानी कि ओरिजिन प्लेस है या उत्पत्ति स्थान है। इसके अंदर प्रोटीन परसेंटेज की बात करें तो प्रोटीन परसेंटेज है वो क्या रहता है, अठारह पॉइंट पाँच से बाईस प्रतिशत के आसपास इसमें यानी कि प्रोटीन की मात्रा रहती है। यहाँ पे हमने बात की, आगे बात करते हैं इसके क्लाइमेट की यानी कि जलवायु की। जलवायु की अगर बात करूँ तो आपको पता है यानी कि ये शुष्क व गर्म जलवायु की फसल है, यानी कि मोठ है वो क्या है, एक शुष्क व गर्म जलवायु की फसल है। और इसके लिए उपयुक्त तापमान की बात करें, यानी कि इसकी खेती करने के लिए उपयुक्त तापमान है वो कितना रहता है, तो उपयुक्त तापमान है वो कितना रहता है, इसको ग्रोथ करने के लिए 25 से 30 डिग्री सेल्सियस तापमान उपयुक्त रह, उपयुक्त रहता है। हमने कहा बात की थी मूंग की, तो मूंग की भी फसल को भी यानी कि अच्छी वृद्धि करने के लिए तापमान है वो कितना रह चाहिए, 25 से 30 डिग्री सेल्सियस। और इसको भी अच्छी वृद्धि करने के लिए तापमान है वो कितना चाहिए, 25 से 30 डिग्री सेल्सियस तापमान उपयुक्त रहता है, ये इस तापमान पे अच्छी वृद्धि करता है। अगर बात करें मृदा की, यानी कि इसके लिए सोइल की, तो यानी कि बलुई दोमट व दोमट मृदा के अंदर क्या है, अच्छी वृद्धि करता है। पीएच रेंज, यानी कि इसको वृद्धि करने के लिए पीएच मान है वो क्या है, 6.5 से 7.5 इसके लिए उपयुक्त रहता है पीएच मान। आगे बात करते हैं अपने बीज दर। अब देखो इन दलहनी फसलों की अगर मैं बात करूं, इनसे बीज दर है वो इंपॉर्टेंट रहती है, बीज दर इनसे पूछ ली जाती है और इनकी कुछ किस्में होती है जिनसे क्या क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो आपको बीज दर है सभी की अच्छी तरीके से याद करनी है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इसकी शुद्ध फसल की बीज दर, शुद्ध फसल का मतलब है यानी कि जब अपने क्या है केवल अकेले, यानी कि जैसे मोठ की फसल है उसको अकेला उगाते हैं, यानी कि उसके साथ किसी अंतर सस्य नहीं करते हैं, तब यानी कि इसकी अगर बीज दर है तब इसकी बीज दर कितनी रखी जाती है, 10 किलोग्राम रखी जाती है। अगर मिश्रित फसल के रूप में यानी मिक्स्ड क्रॉपिंग करते हैं तब इसकी बीज दर है वो कितने रखते हैं, 4.5 किलोग्राम रखते हैं।
अगर बात करें इसके बुआई का समय, यानी कि बुआई के समय की बात करें कि बुआई का समय क्या है, तो इस खरीफ की जो फसल है उसकी मानसून की वर्षा शुरू होने से 15 अगस्त तक इसकी क्या अपने बुआई कर सकते हैं। और जायद की फसल की बात करूँ तो जायद की फसल है वो 15 फरवरी से 15 मार्च तक अपने उगा सकते हैं। उसके अलावा अपने बात करें इसकी उन्नत किस्मों की, उन्नत किस्मों में जैसे आर एम ओ चालीस है, आर एम ओ दो सौ पच्चीस है जिसे क्या है मरु वरदान के नाम से भी जाना जाता है, आर एम ओ दो सौ सत्तावन है, आर एम ओ चार सौ सताईस चार सौ तेईस है, आर एम ओ चार सौ पैंतीस है जिसे क्या है मरु बाहर के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर मरु वरदान और मरु बाहर ये इंपॉर्टेंट किस्में हैं जिनसे क्वेश्चन आने की संभावना रहती है। इसके अलावा अपने कुछ किस्में और है जैसे जड़िया है, ज्वाला है, जैसे जड़िया, ज्वाला और विकास, ये भी इंपॉर्टेंट किस्में हैं। जड़िया और ज्वाला है ये जोबनेर से विकसित की गई है, यानी कि ये कहाँ से विकसित की गई है, कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जड़िया और ज्वाला यानी कि किसकी किस्में है, तो आपको ध्यान रखना है मोट की किस्में हैं, कहाँ से विकसित की गई है, जोबनेर से विकसित की गई है। उसके अलावा अगर बात करें अपने इसके अंदर सिंचाई की, अब देखो सिंचाई की अगर मैं बात करूँ तो सिंचाई यानी कि इसकी दो क्रिटिकल स्टेज होती है, एक तो क्या है पुष्पन अवस्था यानी कि जो फ्लोरिंग स्टेज होती है उस समय, और एक फलियां बनते समय। ये दो अवस्थाएं आपको ध्यान रखनी है। जितनी भी दलहनी फसलें हैं यानी कि जितनी भी पल्सेज क्रॉप है उन सभी के लिए अगर आपको बात करें तो वो कौन सी अवस्था होती है, एक तो पुष्पन अवस्था और एक फलियां बनते समय यानी कि सिंचाई करनी चाहिए। नेक्स्ट अपने बात करते हैं फर्टिलाइजर और मेन्यूर की। तो इसके अंदर एफ वाई एम यानी कि अगर एफ वाई एम की बात करूं तो यानी कि दलहनी फसलें हैं तो इसके अंदर एफ वाई एम की मात्रा है वो कम ही रखी जाती है, यानी कि अढ़ाई दो से तीन टन प्रति हेक्टेयर रखते हैं। और अगर बात करें इसके अंदर नाइट्रोजन की मात्रा, तो नाइट्रोजन की मात्रा है वो दस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर रखी जाती है और फास्फोरस की मात्रा है वो तीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर रखी जाती है। बाकी आपको ध्यान रखना है कि नाइट्रोजन की मात्रा जितनी भी दलहनी फसलें होती हैं उनमें यानी कि दस से तीस किलोग्राम तक रखते हैं। परंतु एक फसल आती है कौन सी, राजमा। राजमा के अंदर क्या है नाइट्रोजन की मात्रा है वो क्या है प्रति हेक्टेयर एक सौ दस किलोग्राम रखी जाती है। तो आपको ध्यान रखना है। उसका भी कारण होता है क्योंकि राजमा होती है वो क्या है दलहनी फसल होने के होती है, फिर भी वो क्या है नाइट्रोजन का स्थिरीकरण नहीं करती, तो इसलिए उसमें नाइट्रोजन की मात्रा है वो प्रति हेक्टेयर ज़्यादा रखी जाती है। नेक्स्ट अपने बात करते हैं इसके लिए खरपतवार नियंत्रण के लिए, तो आपको ध्यान रखना है कि जो पल्सेज क्रॉप होती है उनके अंदर क्या खरपतवार नियंत्रण के लिए किस रसायन का प्रयोग करते हैं, फ्लूक्लोरिन का एक किलोग्राम बुआई से पूर्व यानी बुआई करने से पहले काम में लिया जाता है। इसके अलावा अपने पेंडीमेथालिन है उसका प्रयोग भी कर सकते हैं, बुआई के बाद और अंकुरण से पहले कर सकते हैं अपने। नेक्स्ट अपने बात करें रोग की, तो रोग इसके अंदर लीफ कर्ल है, लीफ कर्ल है जो क्या है वायरस जनित रोग होता है और इसका वाहक होता है वो क्या होता है वाइट फ्लाई यानी कि सफ़ेद मक्खी इसको फैलाने का कार्य करती है। इस रोग को फैलाने का कार्य वो कौन करती है, सफ़ेद मक्खी करती है। उपज की बात करूं तो इसकी उपज है वो क्या छः से आठ क्विंटल यानी कि दाना प्रति हेक्टेयर इसकी उपज प्राप्त होती है और जो सूखा चारा है वो आठ से दस क्विंटल सूखा चारा प्रति हेक्टेयर प्राप्त होता है।
तो यानी कि दाने की उपज है वो छः से आठ क्विंटल होती है और सूखे चारे की उपज है वो आठ से दस क्विंटल प्रति हेक्टेयर होती है। तो थैंक यू दोस्तों, और आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलते हैं जल्दी। जय हिंद, जय भारत।